लेकिन जिस तरह से मुवी की टीम की तरफ से जो आउटपुट देखने को मिल रहा है और जिस तरह का माहोल गरम पड़ा होने लिटरली गईस काफी ज्यादा भयानक कामकाज होने वाला है काफी लोगों की मेसेजस आए कमेंट आए कि हर्च भी कलकी 2898ad के बारे में कुछ latest update देदो ट्रेलर के बारे में कुछ अपडेट हाया तो बता दो संसर के बारे में कुछ हो तो बता दो मतलब की कोई भी update ओ कलकी मूवी के बारे में तो आप हमारे साथ शेयर कर दो multiple question है multiple queries है कल की movie के बारे में तो guys मैं आप लोगों को बताता चुलू ये वाला वीडियो काफी important होने वाला और प्रभास अन्ना सर के fan के लिए कल की movie के fan क्योंकि इस वीडियो में आपन बात करने वाले movie के sensor के बारे में और उसी के सासा second trailer के बारे में मैं सब बता रहा हूँ लेकिन उससे पेला आप वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि मैं सी back to back update लाते हैं किस के लिए आप ही के लिए तो चलिए जान लेते हैं यहाँ पर जो कल की movie की team की तरब से जो nine days में जो output दिखाई देने वाले न यह काफी भयानक होने वाले और काफी तगड़े होने वाले हैं तो पहले आपन बात कर लेते हैं इसके sensor के बारे में कब तक मतलब फिर आएंगे अपन इसके second trailer के बारे में तो गईज मैं आप लोगों को बताता चलू कल की movie की team ने जो movie का sensor है वो forward कर दिया मतलब की sensor के लिए movie forward कर दिये जा चुकी है cvacf के लिए उसी case सासद यह जो report है sensor की जो report आजाएगी after two days के बाद आजाएगी लेकिन देखना यह काफी ज़्यादा important होगा क्योंकि यहाँ पर A rating तो possible हो नहीं सकती क्योंकि आप लोगों को पता A rating मतलब की adult होता है लेकिन यहाँ पर जो expect किया जा रहा है UA किया जा रहा है और UA rating भाई साब एक box office पर जो potential रखने के लिए काफी ज़दा important होती है तो expect यही किया जा रहा है कि UA इसकी rating आने वाली है तो गईस movie की team ने इसकी जो sensor report है मतलब की जो whole movie की जो sensor के लिए पहुचा दिये और after two days के बाद इसकी sensor report आ जाएगी जिसके लिए वेट और हर कोई कर रहा क्योंकि वहीं से तो इसके incited review निकल कर आएगे कि movie के stripe की direction में मतलब की सारा का सारा वहीं परपता चल जाएगा और वहीं अगर अपन बात करें second trailer के बारे में तो guys मैं आप लोगों को बताता चलू first trailer के दिनी यानि की 10th of June के दिनी मैंने आप लोगों के साथ second trailer का सारा update share कर दिया था कि कैसा क्या होने वाला second trailer का sensor भी हो गया यह वो मतलब की whatever काफी सारी चीज़े मैंने आप लोगों के साथ share की थी तो guys मैंने आप लोगों को बताया था previous video में और जब official trailer आया था उस दिन भी मैंने बताया था जब इसका pre-release event होगा तब यह official trailer देखने को मिलगा यानि कि second trailer देखने को मिलगा तो guys असा बताया जा रहा है second trailer का जो trailer launch event होने वाला है वो 23rd of June को होने वाला यही वाला जो आ रहा है ना on the way उसी दिन इसके trailer का launch event होने वाला 23rd of June को अब guys मैं यह सोच रहा हूं कि जो 23rd को trailer launch event होने वाला तो कहीं ऐसा तो नहीं कि pre-release event भी साथ में हो जाया क्योंकि आप लोगों को पता है जब मैंने 10 June को वीडियो बनाया था मैंने आपको proper तरीके से सारी updates फिल की थी आप सभी के साथ तो 23rd का इसका जो अमरावती यानि की आंदरप्रदेश में इसका जो pre-release event होने वाला था तो कहीं यह दोनों event को एक साथ तो नहीं करने वाले कल की movie की team डिरेक्टर नाग अश्विन सर की तरप से और वहाँ पर तो आप लोगों को पता ना कितने बड़े-बड़े celebrities आ रहे है अपने superstar रजनी कांसर कमल हसन मत और अपने अमिता बचन मतलब कि सारे के सारे legendary actor देखने को मिलने वाले है इस pre-release event में और मैं आप लोगों को बताओ ना भाई सब second trailer काफी खतरनाख होने वाला जिसका विट मैं ही नहीं भाई सब हम सब even hater भी कर रहे है कि trailer किस type का होने वाला किस type का action trailer होने वाला किस type का technology होने वाला है जो की अपने को काफी जल्दी second trailer में दिखाई देने वाला है वैसे आप लोग हमें बता है कल की 289880 के sensor के बारे में आप लोगों को क्या लगता है और आपके क्या opinion है इसके second trailer के बारे में उस trailer के launch event के बारे में इसकी UA rating के बारे में जो के expected की जा रही है क्या लगता है अपन अब तब तक लिए जाही जे भारत